हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल jobmania में। आज मैं आपके लिए haryana gk के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की एक सीरीज लेके आया हूं, जिसमें हम haryana gk के कुछ ऐसे प्रश्नों के बारे में बात करेंगे जो haryana पेपर में बहुत बार आ चुके हैं और आने वाले पेपरों में भी पूछे जाएंगे। तो मैं आपका ज़्यादा समय व्यतीत न करते हुए आज हम अपने पहले प्रश्न की बात करें तो haryana में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा? तो दोस्तों haryana में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लग गया है? haryana में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लग गया? तीन बार। haryana में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लग गया? तीन बार। राष्ट्रपति शासन की अगर हम बात करें तो ये कहाँ से लिया गया है और संविधान के कौन से भाग में और कौन से अनुच्छेद में, आज हम राष्ट्रपति शासन पे पूरी बात करेंगे। इसको हम डिटेल से जानेंगे कि राष्ट्रपति शासन होता क्या है। तो दोस्तों राष्ट्रपति शासन कहाँ से लिया गया है? राष्ट्रपति शासन हमारा कहाँ से लिया गया? जर्मनी। कहाँ से लिया गया राष्ट्रपति शासन? जर्मनी से। अगर हम संविधान की बात करें तो संविधान के कौन से भाग में ये? संविधान के भाग अठारह में हमारे क्या है? राष्ट्रीय आपात की शक्तियाँ। संविधान के भाग अठारह में क्या हमारी राष्ट्रीय आपात की शक्ति। अब पेपर वाला एक और प्रश्न पूछता है कि ये कौन से अनुच्छेद से है, तो संविधान के अनुच्छेद नंबर तीन सौ बावन से तीन सौ साठ में क्या हमारे राष्ट्रीय आपात की शक्ति। अब यह बात करेगी कौन से अनुच्छेद में कौन सी शक्तियों के बारे में जिक्र है, तो अब हम देखते हैं तीन सौ बावन में हमें राष्ट्रीय आपात के बारे में बताया गया। राष्ट्रीय आपात राष्ट्रीय आपात की बात करें तो हमें राष्ट्रीय आपात हमारे देश में अब तक तीन बार लगा है। और ये कब लगता है और क्यों लगता है? जब हमारे देश पे कोई बाहरी देश आक्रमण कर दे तो राष्ट्रपति सभी शक्ति अपने पास लेकर के देश में क्या लगा सकता है? राष्ट्रपति शासन। हम बात करें तो अनुच्छेद नंबर तीन सौ छप्पन, इसमें क्या है? इसमें है राज्यों के लिए राष्ट्रपति शासन। क्या? राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति शासन कैसे लगता है? किसी राज्य में किसी पार्टी की बहुमत ना मिले उस पार्टी को, या बहुमत मिल जाए तो अगर वह अपनी सरकार ना बनाना चाहे तो राज्यपाल की सिफारिश पे उस राज्य में क्या लग जाता है? राष्ट्रपति शासन। अब हम बात करें अनुच्छेद नंबर तीन सौ साठ, ये क्या आता है? वित्तीय आपात। वित्तीय आपात। वित्तीय आपात कब लगता है? जब हमारे देश में धन की कमी हो जाती है तो देश में क्या लगाया जाता है? वित्तीय आपात। इसमें जो एक ग्रेड के हमारे ऑफिसर होते हैं उनकी कुछ महीनों की आधी तनख्वाह काट ली जाती है। तो ये भारत में अब तक शुक्रगुजार है कि एक बार भी भारत में क्या नहीं लगा है वित्तीय आपात। हम बात करें कि हरियाणा में कितनी बार लगा? तीन बार। और ये कब कब लगा है? पहली बार लगा था हरियाणा में राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ में। उन्नीस सौ सड़सठ में जब राष्ट्रपति शासन लगा तो हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी राव बीरेंद्र सिंह। चौधरी राव बीरेंद्र सिंह। उस समय हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी राव बीरेंद्र सिंह। अगर चौधरी राव बीरेंद्र सिंह की बात करें तो ये हरियाणा के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री रहे हैं। कौन? चौधरी राव बीरेंद्र सिंह। और हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री थे ये। अब हम बात करें कि और जब हरियाणा में उन्नीस सौ सड़सठ में लगा राष्ट्रपति शासन तो यह हरियाणा में सबसे लंबे समय तक लगा था। कब तक? कब तक? उन्नीस सौ सड़सठ से लेके उन्नीस सौ अड़सठ तक। क्या? उन्नीस सौ सड़सठ से लेके उन्नीस सौ अड़सठ तक लग था, सबसे लंबे समय तक। कब? पहली बार। बात करेगी उस समय विधानसभा हमारी कौन सी चल रही थी? तो उस समय हमारी कौन सी विधानसभा चल रही थी? दूसरी।
दूसरी विधानसभा का समय था तब, जब हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन लग गया। अब हम बात करेंगे हरियाणा में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लग गया? हरियाणा में दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लग गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब हरियाणा में राष्ट्रपति शासन लग गया तब हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? बनारसी दास गुप्ता। बनारसी दास गुप्ता। तब हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? बनारसी दास गुप्ता। और यह हरियाणा में सबसे कम समय तक लगा राष्ट्रपति शासन। हरियाणा पेपर में आ चुका है यह प्रश्न, हरियाणा में सबसे कम समय तक राष्ट्रपति शासन कब लग गया था? दूसरी बार, सबसे कम समय तक। उस समय हमारी विधानसभा कौन सी चल रही थी? उस समय विधानसभा का समय था, चौथी विधानसभा थी तब हमारी चौथी विधानसभा। हम बात करेंगे हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन कब लग गया? तो हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लग गया वो है उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो तब हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? ओम प्रकाश चौटाला, जिनको हम ओपी चौटाला के नाम से भी जानते हैं। तो कौन थे? ताऊ देवीलाल के सुपुत्र ओम प्रकाश चौटाला। उस समय हमारी विधानसभा कौन सी थी? सातवीं व आठवीं विधानसभा का के बीच की बात है ये विधानसभा। कब का समय था तब? सातवीं और आठवीं विधानसभा के बीच का समय था जब हरियाणा में तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे में। अगर हम इनसे मुख्यमंत्री पूछने लगे तो ओम प्रकाश चौटाला। हम बात करें कि हरियाणा में अब कौन सी विधानसभा चल रही है, तो हरियाणा में वर्तमान में चौदहवीं विधानसभा चल रही है।
चौदहवीं विधानसभा। कौन सी विधानसभा है? चौदहवीं विधानसभा। तो हरियाणा में चौदहवीं विधानसभा चल रही है। हरियाणा में कौन सी विधानसभा है? हरियाणा में चौदहवीं विधानसभा। चौदहवीं विधानसभा, इसके अध्यक्ष कौन है हमारी चौदहवीं विधानसभा के हरियाणा के? ज्ञानचंद गुप्ता। ज्ञानचंद गुप्ता। ज्ञानचंद गुप्ता हमारे कौन सी सीट से हैं ये ज्ञानचंद गुप्ता? पंचकुला। पंचकुला कहाँ से? पंचकुला से। कौन? ज्ञानचंद गुप्ता, पंचकुला ट्राई सिटी। ठीक है दोस्तों, ये थे हमारे कुछ राष्ट्रपति शासन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो हरियाणा के पेपर में पूछे जा चुके हैं। अब हम अगले प्रश्न की बात करें तो अपने हरियाणा व पंजाब राज्य की राजधानी क्या है? इसका तो सभी को पता ही होगा कि हरियाणा व पंजाब राज्य की राजधानी क्या है। हरियाणा व पंजाब राज्य की राजधानी की बात करें तो हमें क्या हरियाणा व पंजाब राज्य की राजधानी चंडीगढ़। चंडीगढ़ का पता ही होगा, पंजाबी गाना ने बहुत चढ़ा दिया वह चंडीगढ़, वो भी बढ़िया शहर है ये चंडीगढ़। हरियाणा और पंजाब राज्य की राजधानी चंडीगढ़ क्या है? चंडीगढ़। चंडीगढ़ की अगर हम बात करें तो इस तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जाए इस तरह संबंधित है जो चंडीगढ़ था हरियाणा के पेपर में। भाई हरियाणा क्लर्क में आया था भाई पेपर। चंडीगढ़ का नाम किसके नाम पर पड़ा है? तो चंडीगढ़ का नाम पड़ा है चंडी माता के नाम पर। किसके? चंडी माता। और क्या प्रश्न पूछ ले भाई, चंडी माता पूछ ली तो चंडी मंदिर भी पूछा कर पेपर वाला। चंडी मंदिर भी कहाँ पर हमारा? चंडीगढ़ में। कहाँ पर है चंडी मंदिर? चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ शहर है जो भाई वो एक आधुनिक तरीके से बसाया गया शहर है। तो इसकी स्थापना कब करी गई थी? चंडीगढ़ की स्थापना उन्नीस सौ बावन में। haryana group d के पेपर में प्रश्न आया था कि चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन था? तो चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन था? ली कार्बूजियर। बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा जा लिया यो H S S C में। चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन था? ली कार्बूजियर, जो कित का व्यक्ति था? फ्रांस का। कहाँ का रहने वाला था ये? फ्रांस। कौन था फ्रांस का रहने वाला? ली कार्बूजियर। चंडीगढ़ की बात करें तो एक और नाम हमारे सामने आओ, पंडित जवाहरलाल नेहरू। चंडीगढ़ को पंडित जवाहरलाल नेहरू के सपनों का शहर कहा जाता है। किसके सपनों का शहर? पंडित जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन? जवाहरलाल नेहरू। चंडीगढ़ से और क्या प्रश्न पूछता है? एक है चंडीगढ़ में बहुत ही फेमस जगह है रॉक गार्डन। haryana police में आया था यू के रॉक गार्डन। रॉक गार्डन की हम बात करें तो रॉक गार्डन का निर्माण किसने करवाया था? रॉक गार्डन का निर्माण उन्नीस सौ सत्तावन में किसने करवाया था? नेकचंद सैनी ने। नेकचंद सैनी किसने करवाया था? नेकचंद सैनी ने। नेकचंद सैनी ने उन्नीस सौ सत्तावन में पुरानी चीजें इकट्ठा कर करके किसका निर्माण किया? रॉक गार्डन का। लेकिन उन्नीस सौ छिहत्तर में सरकार ने इस पर अपना अधिग्रहण कर लिया। किसने? सरकार ने अधिग्रहण। और क्या प्रश्न पूछे जाए चंडीगढ़ ते? एक हमारा चंडीगढ़ में रोज गार्डन, गार्डन बहुत है भाई चंडीगढ़ में के रोज गार्डन बढ़िया जगह है के रोज गार्डन। रोज गार्डन भी हमारा कितना है? चंडीगढ़ सेक्टर सोलह। कितना रोज गार्डन चंडीगढ़ में सेक्टर सोलह में। जो रोज गार्डन है ये किसके नाम पर बनाया गया था? भारत के भूतपूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन।
जाकिर हुसैन के नाम पर किसका निर्माण किया गया था? रोज गार्डन का। रोज गार्डन की एक खास बात है भाई, इसमें कितने तरह के रोज पाए जा हैं? सोलह सौ प्रकार के के पाए जा हैं। गुलाबा की क्वालिटी पाई जा की है रोज गार्डन में। और पचास हजार के छोटे पौधे की क्वालिटी, पचास हजार प्रकार के के पाए जा हैं पौधे के हमारे रोज गार्डन में। रोज गार्डन है यो किसकी देख रेख में बनया था? Doctor M S Randhawa. Doctor M S Randhawa. कब? उन्नीस सौ सड़सठ में। कब? उन्नीस सौ सड़सठ में डॉक्टर एम एस रणधावा की देखरेख में किसका निर्माण किया गया था? रोज गार्डन का। और क्या प्रश्न पूछा है चंडीगढ़ से रिलेटेड हरियाणा में कि सुखना झील, यो भाई फेवरेट प्रश्न हो रहा है H S S C का। सुखना झील जिला का एक प्रश्न तो पूछना है पूछना, जिला और भी बात करेंगे आप आगे कि सुखना झील, सुखना झील, सुखना झील भी की अपनी चंडीगढ़ में। सुखना झील चंडीगढ़ में, इसका निर्माण किसने कराया था? चंडीगढ़ के वास्तुकार ली कार्बुजियर ने। किसने कराया था सुखना झील का निर्माण? ली कार्बुजियर ने। जो यह सुखना झील है ना, यह सुखना खाड़ का बांध का बनाई है। कौन सा? सुखना खाड़ या चो कह लो, चो देसी भाषा में उड़े के कहो चो। क्या हुआ यो खाड़ या चो किसने कहा है? पर्वत पर बहुत सारी पानी की धाराएं ऐसे लिकड़ गए लिकड़ती हैं, तो उनको क्या कहते हैं? जहाँ ये धारा निकलती है इनको क्या कहते हैं? खाड़ या चो कह देते हैं। इसको बांध के क्या बनाया गया है? सुखना झील। पानी का आता है सुखना झील में सुखना खाड़ थे। तो जब सुखना झील बनाई तो एक बहुत बड़ी परेशानी हो रही थी कि जो पानी के साथ मिट्टी बह के कहाँ पर आकर जमा हो जाती सुखना झील में, और यह झील का निर्माण रूप नहीं ले रही थी। तो इसके चारों तरफ के लगाए गए बहुत सारे पौधे, तो उसका क्या कहते हैं? चंडीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जाना जाओ के Chandigarh Chandigarh wild life sanctuary. Chandigarh wild life sanctuary भी कितना है अपनी चंडीगढ़ में। और क्या है एक और चंडीगढ़ का निशान क्या है? ओपन एंड, वो हादसा देखा होगा, ओपन एंड कितना यू भी चंडीगढ़ में। ये थे चंडीगढ़ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो पर पेपर में बहुत बार पूछे गए हैं। तो हम अपने अगले प्रश्न की बात करें तो हरियाणा का कौन सा शहर धान के कटोरे के नाम से जाना जाता है? हरियाणा का कौन सा शहर धान के कटोरे के नाम से जाना जाता? भाई न गेला गेल लिख भी लियो करो, ठीक है, थाने बेरा भी ना लगेगा कब थारी haryana gk तैयार होगी। हरियाणा कौन सा शहर धान के कटोरे के नाम से जाना जाता है? तो हरियाणा का करनाल जिला है जो करनाल शहर धान के कटोरे के नाम तो जाना जाओ है। अरे करनाल शहर क्यों जाना जाओ भाई धान के कटोरे के नाम ते? और कोई ऐसा नहीं, जो वनस्पति चावल होनी के वनस्पति चावल उसकी सबसे बढ़िया वैरायटी नहीं जो सिवा अपने की तो हुआ है करनाल में। जो अमिताभ बच्चन था इंडिया गेट बासमती चावल बेचे हुए के हैं अपने करनाल के भेजे हुए चावल हुआ करे उनने के कहा है इंडिया गेट वो बासमती के नाम पर बेच चला रही है। अब उन आड़े नु सोच लिया कि हरियाणा में क्या हुआ है और क्या है भाई करनाल ने, करनाल ने क्या कहा है हरियाणा का पेरिस, पेरिस हरियाणा का पेरिस भी किसने कहा है? करनाल ने। और करनाल तक ये प्रश्न पूछे जावा, एक है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान केंद्र, और हम हरियाणा की बात करें, करनाल तक बात करें तो क्या है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान, राष्ट्रीय डेयरी राष्ट्रीय डेयरी भी कितना बनी करनाल में। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो कद हुई है इसकी स्थापना राष्ट्रीय डेयरी की? उन्नीस सौ तेईस में। उन्नीस सौ तेईस में इसकी स्थापना की तो हुई थी बेंगलोर, बेंगलोर में की इसकी स्थापना हुई थी राष्ट्रीय डेयरी की। लेकिन h s c के पूछा कि करनाल में कद हुई, तो करनाल में कद हुई, कई बार आ लिया ये प्रश्न भी। करनाल में हुई इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचपन में। किसकी हुई थी? राष्ट्रीय डेयरी की। और करनाल तब हम बात करें तो मिट्टी लवणता केंद्र, मिट्टी लवणता केंद्र, मिट्टी लवणता केंद्र भी कितना है करनाल में भाई हमारा मिट्टी लवणता केंद्र। और है सैनिक स्कूल कुंजपुरा, स्कूल सैनिक स्कूल भी कितना है करनाल के कुंजपुरा में। कितने कुंजपुरा, कितना करनाल के कुंजपुरा में। और करनाल तक के प्रश्न पूछे जावे, महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप बागवानी विश्वविद्यालय, महाराणा प्रताप बागवानी विश्वविद्यालय भी कितना है करनाल में वायु भी हमारा। और क्या है पुलिस ट्रेनिंग अकादमी भी कितना है मधुबन। बेरा ही हो गया इसका तो हमने हरियाणा पुलिस का फार्म भर रहे कितना है मधुबन में करनाल के। और एक है भाई करनाल का किला, पेपर में पूछा जा लिया करनाल का किला, करनाल का किला भी कितना है करनाल में, जिसका निर्माण किसमें करवाया था? राजा गजपत सिंह ने।
राजा गजपत सिंह ने किसका निर्माण कराया है? करनाल के किला। और सी एम सिटी भी हम किना को है? करनाल ने। हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की कौन सी सीट है? करनाल। तो ये है भाई करनाल तक कुछ संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो हरियाणा के पेपर में पूछे गए हैं। तो हम अपने अगले प्रश्न की बात करें तो ओटू बांध किस नदी पर है? ओटू बांध भाई कौन सी नदी पर है? कई आना तो बेरा ही नहीं है कि हरियाणा में भी को बांध है। तो हम बात करेंगे आज ओटू बांध के बारे में। प्रश्न बताएंगे सारे खोल खोल के। ओटू बांध कौन सी नदी पर है? घग्गर नदी पर। कौन सी नदी पर है ओटू बांध? घग्गर नदी पर। ओटू बांध का दूसरा नाम के कह दे हैं? वीरराज बांध। वीरराज बांध। ओटू बांध हरियाणा में कौन सी जगह पर है? हरियाणा के सिरसा जिले में क्या है ओटू बांध? सिरसा जिले में कितने ओटू नामक स्थान पर क्या है ओटू बांध है। एवं घग्गर नदी पर है तो घग्गर नदी के बारे में कुछ बात करें तो घग्गर नदी हमारी कितने निकली है? ये प्रश्न आ लिया भाई, घग्गर नदी कहाँ तक निकलती है? हिमाचल प्रदेश के डागसाई तक। कितना? डागसाई। हिमाचल प्रदेश के डागसाई तक शिवालिक पर्वत श्रेणियां तक निकला हमारी घग्गर नदी। और घग्गर नदी हरियाणा में कहाँ तक प्रवेश करा है? most importanat question है भाई तो hssc का। कितना है? पंचकुला के कालका तक। पंचकुला के कालका में हरियाणा प्रवेश करा है के घग्गर नदी, तो आड़े एक इसकी सहायक नदी है, उसका क्या नाम है? कौशल्या।
तो कौशल्या नदी की कित आगे मिला है? हरियाणा के पंचकुला में घग्गर नदी में कौन सी नदी आगे मिला है? कौशल्या। जब कौशल्या नदी पंचकुला में आगे मिला है तो आड़े कौन से बांध का निर्माण कर दिया? कौशल्या बांध। के कौशल्या बांध। कौशल्या बांध का निर्माण इस नदी पर कद कराया गया? दो हज़ार आठ से दो हज़ार बारह में। किसका? कौशल्या बांध का निर्माण घग्गर नदी में कर दिया गया। घग्गर नदी की सहायक नदी कौन कौन सी है? कौशल्या होगी, सरस्वती जो कि है पटियाला के सतराना नामक जगह पे कितने मिला है? सतराना में। पटियाला के सतराना में कितने मिल जा है? घग्गर नदी में मिल जा है। अपने के ला मारकंडा और टांगरी का पानी लेकर चलती है कौन सी? सरस्वती नदी। घग्गर नदी हरियाणा में पंचकुला का प्रवेश करके सिरसा से होते हुए राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में बीकानेर जिले के हनुमानगढ़ तहसील में प्रवेश करा है। कौन से जिले में? बीकानेर जिले के हनुमानगढ़ तहसील में। हनुमानगढ़ तहसील में क्या प्रवेश करा है? घग्गर नदी, जित के रेगिस्तान के रेतीले इलाके में या विलुप्त हो जा है। कौन सी? घग्गर नदी। ये थे हमारे ऑटो बांध और घग्गर नदी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। अब हम अपने अगले प्रश्न की बात करें तो हरियाणा के किस किस जिले को हरियाणा का हृदय कहा जाता है? हरियाणा के किस जिले को हरियाणा का हृदय कहा जाता है? तो जींद। कौन सा जिला? जींद। जींद जिले को हरियाणा का हृदय कहा है। जींद का स्थापना पूछे तो जब हरियाणा पंजाब तक अलग हो गया, एक न्यारा राज्य बना, तो हरियाणा में सात के बनी जिले बने, तो उनमें तो एक के था अपना जींद। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में के जींद अपना जिला बना था। कद? एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ में। जींद की बात करें तो किसके नाम पर पड़े जींद का जींद नाम? जयंती देवी के।
के जयंती देवी के नाम पर किसका नाम रखा गया है? जींद का। और जींद तै दो तीन फेमस फेमस सी जगह है, मंदिर है कुछ। अटकेश्वर, अटवे अटकेश्वर की बात करें तो ये जींद के आठ गांव में है। कितने? आठ गांव में। जींद के आठ गांव में कौन सा मंदिर है हमारा? अटकेश्वर। और एक और मंदिर है भूतेश्वर, बहुत बढ़िया पूछे जाऊँ भाई ये मंदिर है हरियाणा पेपर में। जो भूतेश्वर मंदिर है नी, यो जींद का एक राजा था कि राजा रघुवीर, उसकी रानी थी नी जो उन्होंने निर्माण करवाया था। किसका? राजा रघुवीर। राजा रघुवीर की पत्नी ने किसका निर्माण करवाया था? भूतेश्वर मंदिर का। एक और फेमस जगह है हरियाणा में, हरियाणा के जींद में, उसका क्या नाम है? रानी तालाब। रानी तालाब तो बहुत प्रश्न पूछे जाऊँ भाई। रानी तालाब भी कितना है? जींद में। जो रानी तालाब है नहीं तो इसका पहला क्या नाम था? भूतेश्वर महल। इसका भी निर्माण किसने करवाया है? राजा रघुवीर ने भी करवाया था इसका भी निर्माण। तो हम हरियाणा से अब बात करें तो हरियाणा जींद से क्या प्रश्न पूछा जाता है? एक है चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय के चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय कहाँ भाई? हरियाणा के जींद में। चौधरी रणबीर सिंह विश्वविद्यालय कहाँ पे है? हरियाणा के जींद में। चौधरी रणबीर सिंह कौन थे? हमारे पूर्व सी एम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पिता कौन है? चौधरी रणबीर सिंह। ये क्या थे? संविधान सभा के सदस्य रह रहे हैं। कौन? चौधरी रणबीर सिंह। संविधान सभा का सदस्य कौन था? चौधरी रणबीर सिंह। जिनके पिता का क्या नाम है? चौधरी मातूराम, जो के थे स्वतंत्रता सेनानी का काम किया कि ना चौधरी मातूराम ने। और हम जींद तक बात करें तो यू प्रश्न पूछा जा लिया हुआ है कि कौन से जिले की सीमा सबसे ज़्यादा जिला तक लागा है, तो किसकी? जींद की। कितने जिला था? सात जिला था। सात जिला तक लागा किसकी सीमा? जींद की। ये थे आज के हमारे कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनके बारे में अभी हमने डिटेल से जाना है। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।